आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
यहाँ पर हमें दिए गए ऑप्शंस को देखकर बताना है कि migratory birds की जो वल्नरेबल स्पीशीज़ हैं, इनके लिए सबसे सीरियस थ्रेट इनमें से कौन सा है। तो वल्नरेबल स्पीशीज़ हमें पता ही है, ऐसी थ्रेट कैटेगरी होती है जो कि आने वाले समय में अगर कंजर्वेशन के लिए अप्रोप्रिएट स्टेप्स नहीं लिए गए तो एंडेंजर्ड स्पीशीज़ की कैटेगरी में जा सकती हैं, यानी इनकी पॉपुलेशन आने वाले समय में काफ़ी सिग्निफिकेंटली डिक्लाइन हो सकती है। तो ये बात तो हमें पहले से ही मालूम है कि हमारे अर्थ की जो रिच BIODIVERSITT है, ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से पिछले कुछ समय से इसमें तेज़ी से लॉस हो रहा है, यानी एंथ्रोपोजेनिक इंटरफेरेंस जो हो रहा है नेचुरल इकोसिस्टम्स में ह्यूमन इंटरफेरेंस, इसकी वजह से कई सारी पॉपुलेशंस बहुत ही एडवर्सली अफेक्टेड है, प्लांट्स और एनिमल्स दोनों की ही। तो मेनली चार रीजंस होते हैं जिसकी वजह से कोई स्पीशीज़ थ्रेटेंड होती है या वल्नरेबल होती है, और इन्हें हम ईवल क्वार्टेट बोलते हैं, यानी वो मेन चार रीजंस जिसकी वजह से थ्रेट फेस करते हैं फ्लोरा एंड फौना के डिफरेंट वेराइटीज़। तो इसमें सबसे पहले जो हमारा रीज़न आ जाता है, जो सबसे मेन रीज़न होता है, वो होता है हैबिटेट का डिस्ट्रक्शन। तो पहले नंबर का हमारा जो रीज़न है ईवल क्वार्टेट में से वो हो जाएगा हैबिटेट डिस्ट्रक्शन, क्योंकि हम देखते हैं नेचर में किसी नेचुरल इकोसिस्टम में अगर कोई भी दिक्कत आ जाए तो काफ़ी हद तक वो रेजिस्टेंस शो करते हैं, यानी हार्श कंडीशन से बचने के लिए या इनमें एडजस्ट करने के लिए लिविंग ऑर्गेनिजम्स के पास अपने अपने खुद के तरीके होते हैं। लेकिन अगर उनका हैबिटेट हमने पूरा ही डिस्ट्रॉय कर दिया, जो कि डिफॉरेस्टेशन की वजह से आजकल हो ही रहा है, एग्रीकल्चर के लिए, ह्यूमन सेटलमेंट्स बनाने के लिए, इसके लिए लगातार हम फॉरेस्ट लैंड को क्लियर कर रहे हैं, तो हैबिटेट अगर पूरा ही लॉस हो गया या डिस्ट्रॉय हो गया तो ऐसे में सर्वाइव करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है प्लांट्स और एनिमल्स की स्पीशीज़ के लिए। और स्पेशली जो migratory birds हैं उनका तो और ही बुरा हाल होता है, क्योंकि हैबिटेट का डिस्ट्रक्शन होना, इसकी फ्रैगमेंटेशन होना, यानी छोटे-छोटे टुकड़ों में इसका बट जाना अगर पूरी तरह से डिस्ट्रॉय नहीं होता है तो, या फिर इसकी डिग्रेडेशन होना अलग-अलग तरह के कंटेमिनेंट्स की वजह से जो हम नेचुरल एनवायरनमेंट में छोड़ देते हैं, इसकी वजह से migratory birds को बहुत नुकसान हो सकता है, क्योंकि हम जानते ही हैं कि माइग्रेशन इनका एक तरीका होता है, एक मैकेनिज्म होता है इनके हैबिटेट की हार्श या अनफेवरेबल कंडीशन से बचने के लिए। जैसे कि कई बार जब बहुत ही ठंडा क्लाइमेट हो जाता है सर्दियों के टाइम पे, बहुत ही लो टेम्परेचर हो जाता है, तो उस समय पे migratory birds किसी गर्म जगह पे आ जाती हैं जब तक कि उनके हैबिटेट में वापस मौसम ठीक ना हो जाए। अब ऐसे में अगर कोई migratory bird इतनी लंबी उड़ान भर के आती है और जिस हैबिटेट में वो पहुंचती है जहाँ पर उसको विंटर मंथ स्पेंड करना है, वो अगर डिस्ट्रॉय हो चुका है या उसके रहने के लायक नहीं रहा तो लार्ज पॉपुलेशन बहुत ही तेज़ी से वाइप आउट हो सकती है, क्योंकि वो हार्श कंडीशंस को एस्केप करने ही बहुत लंबे लंबे डिस्टेंस ट्रैवल करके जाते हैं माइग्रेटरी एनिमल्स या बर्ड्स, और वहीं पर अगर उन्हें हार्श कंडीशंस मिलेंगी तो उनका सर्वाइव करना पॉसिबल नहीं है। तो बेसिकली हमें सारे ऑप्शंस जो दिए हुए हैं ये हैबिटेट लॉस, फ्रैगमेंटेशन और डिग्रेडेशन के ही रिलेटेड है। डिफॉरेस्टेशन से भी हैबिटेट का लॉस होता है, ह्यूमन सेटलमेंट्स बनाने के लिए ही हम डिफॉरेस्टेशन करते हैं, और पॉल्यूशन अगर हो जाता है तो इससे भी मरीन इकोसिस्टम की डिग्रेडेशन होती है। लेकिन इसमें से जो सबसे जनरल और सबसे अप्रोप्रिएट टर्म है ये हैबिटेट डिस्ट्रक्शन हो जाएगी, जो कि ईवल क्वार्टेट में आने वाला सबसे सिग्निफिकेंट रीज़न है ह्यूमन एक्टिविटीज़ के वजह से होने वाले BIODIVERSITT लॉस का। तो यहाँ पे ऑप्शन ए हम सही आंसर कर देंगे। किसी माइग्रेटरी बर्ड के लिए ही नहीं बल्कि पूरी ही वाइल्ड लाइफ के लिए, सभी प्लांट्स और एनिमल्स के लिए हैबिटेट डिस्ट्रक्शन सबसे सीरियस थ्रेट प्रूव हो सकता है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।